जय हिंद, स्वागत है टारगेट विद वारिस में। आज की क्लास में समझेंगे कारक क्या होता है, कारक की परिभाषा, भेद और इसके उदाहरण को समझने वाले हैं। इससे पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है, यदि आप चैनल पे पहली बार हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। आइए पढ़ते हैं कारक की परिभाषा क्या होती है, कारक किसे कहते हैं, इसके कितने भेद होते हैं और इसके प्रमुख उदाहरण से इसको समझने वाले हैं। सबसे पहले समझते हैं कारक की परिभाषा। कारक की परिभाषा क्या होती है, कारक किसे कहते हैं। वाक्य, वाक्य के बारे में आप जानते होंगे, शब्दों के सार्थक समूह को वाक्य कहते हैं। एक वाक्य के अंदर दो या दो से ज़्यादा शब्द होते हैं तो वो वाक्य कहलाता है। तो वाक्य में प्रयुक्त शब्द आपस में संबंध होते हैं। वाक्य में जितने शब्द प्रयोग होते हैं या एक से अधिक शब्दों के सार्थक समूह को वाक्य कहा जाता है। क्रमबद्ध समूह को, सार्थक समूह को वाक्य कहा जाता है। तो वाक्य के अंदर जो प्रयुक्त शब्द होते हैं वो आपस में किसी न किसी प्रकार से संबद्ध होते हैं, आपस में जुड़े हुए होते हैं। तो क्रिया के साथ संज्ञा का सीधा संबंध ही कारक होता है। तो कारक की परिभाषा क्या होती है? क्रिया के साथ संज्ञा का सीधा जो संबंध होता है उसे कारक कहते हैं, या वह शब्द जो क्रिया का संज्ञा के साथ संबंध प्रकट करता है, संबंध बताता है, उसे कारक कहते हैं। कारक को प्रकट करने के लिए संज्ञा और सर्वनाम के साथ जो चिन्ह लगाए जाते हैं उन्हें विभक्तियां कहते हैं। विभक्तियों को भी समझेंगे, पहले कारक को समझते हैं। जब किसी वाक्य के अंदर दो या दो से अधिक शब्द प्रयुक्त होते हैं तो आ, उन सभी शब्दों का आपस में एक संबंध होता है। उसमें क्रिया का संज्ञा के साथ या संज्ञा की जगह पर सर्वनाम का प्रयोग किया गया है तो क्रिया का संज्ञा या सर्वनाम के साथ संबंध बताने वाले विभक्ति चिन्हों को ही कारक कहते हैं। यह है कारक की परिभाषा। जैसे पेड़ पर फल लगते हैं, अब यहाँ पर यह एक वाक्य है, पेड़ पर फल लगते हैं, ये एक पूरा वाक्य है। यहाँ पर कई शब्द प्रयोग किए गए हैं जिनका क्रम सार्थक है। अब यहाँ पे जो संज्ञा है वो संज्ञा क्या है? फल है। संज्ञा क्या है? फल और पेड़। और यहाँ पे जो लगना, ये जो लगना जो है ये क्या है? क्रिया है। अब इस क्रिया का फल के साथ या पेड़ के साथ संज्ञा के साथ क्रिया का संबंध कौन बता रहा है? पर बता रहा है। तो ये पर क्या है? ये विभक्ति चिन्ह है। किसकी विभक्ति चिन्ह है? कारक की। तो इसी को कारक कहते हैं। संज्ञा या सर्वनाम से क्रिया के संबंध को बताने वाले विभक्ति चिन्ह को ही कारक कहते हैं। कारक में विभक्ति चिन्ह का ज्ञान होना जरूरी है, क्योंकि कारक में संज्ञा या सर्वनाम का क्रिया के साथ जो संबंध बताया जाता है वो विभक्ति चिन्ह के द्वारा ही उसे उसके संबंध को प्रकट किया जाता है। तो विभक्ति क्या होती है, तो इसको देखते हैं। विभक्ति किसे कहते हैं या परसर्ग। तो कारकों का रूप प्रकट करने के लिए उनके साथ जो शब्द चिन्ह लगते हैं उन्हें विभक्ति कहते हैं। तो कारक का रूप प्रकट करने के लिए जो चिन्ह का प्रयोग किया जाता है उसी चिन्ह को आ, कारक का रूप प्रकट करने के लिए संज्ञा या सर्वनाम के बाद जिस चिन्ह का प्रयोग किया जाता है उसे हम कारक विभक्ति कहते हैं। इन कारक चिन्हों या विभक्तियों को परसर्ग भी कहते हैं। जैसे ने, में, को, से, ये सब संज्ञा या सर्वनाम के बाद कारक चिन्ह के रूप में प्रयोग किए जाते हैं, जो कि क्रिया का संबंध प्रकट करते हैं। अगला जो प्रश्न आता है कि हिंदी में कारक के कितने भेद होते हैं। यहाँ पर दो प्रश्न को आपको समझना जरूरी है। एक, हिंदी में कारक के कितने भेद होते हैं, और दूसरा आप समझेंगे कि संस्कृत में कारक के कितने भेद होते हैं, क्योंकि दोनों में थोड़ा सा अंतर होता है, इसलिए इस अंतर को अभी समझ लेना ज़्यादा बेहतर है। तो हिंदी में कितने कारक होते हैं इसको समझेंगे कि हिंदी में कारक के कितने भेद होते हैं। हिंदी व्याकरण में कारकों की जो संख्या होती है वो आठ होती है। हिंदी व्याकरण में कारकों की संख्या आठ होती है। कौन कौन से? कर्ता कारक, कर्म कारक, करण कारक, संप्रदान कारक, अपादान कारक, संबंध कारक, अधिकरण कारक और संबोधन कारक। ये आठ कारक हिंदी में होते हैं। तो हिंदी में, हिंदी व्याकरण में कारकों की संख्या आठ होती है। कर्ता कारक, कर्म कारक, करण कारक, संप्रदान कारक, अपादान कारक, संबंध कारक, अधिकरण कारक और संबोधन कारक। जबकि संस्कृत में कारकों की संख्या छह होती है। कितनी होती है? छह होती है। कौन कौन से दो नहीं होते हैं संस्कृत में? देखते हैं संस्कृत में कारकों की संख्या कितनी होती है। तो संस्कृत में छह कारक होते हैं। कर्ता कारक, कर्म कारक, करण कारक, संप्रदान कारक, अपादान कारक और अधिकरण कारक, ये सिर्फ छह कारक ही संस्कृत में होते हैं। दो कारक संस्कृत में नहीं लिए जाते हैं हिंदी के। कौन-कौन से? संबंध कारक और संबोधन। तो ये संबोधन कारक और संबंध कारक, ये दो कारक संस्कृत में नहीं गणना किए जाते हैं, संस्कृत में नहीं लिए जाते हैं। तो संस्कृत में सिर्फ छह कारक होते हैं। जब आप संस्कृत में कारकों की संख्या पढ़ेंगे तो सिर्फ छह पढ़ेंगे। कर्ता कारक, कर्म कारक, करण कारक, संप्रदान, अपादान और अधिकरण। कौन से दो नहीं पढ़े जाते हैं? संबंध कारक और संबोधन कारक, ये दो संस्कृत में नहीं होते हैं। तो ये अंतर को आप याद रखेंगे। बाकी हिंदी में आठ कारक होते हैं, जिसमें संबंध कारक भी पढ़ना होता है और संबोधन कारक भी पढ़ना होता है। तो आइए हिंदी व्याकरण में सभी कारक चिन्हों के देखते हैं। हिंदी कारकों का सामान्य परिचय हम देखते हैं। हिंदी कारकों का सामान्य परिचय, उसमें कारक देखेंगे, कारक चिन्ह देखेंगे और उसके अर्थ को देखेंगे कि कहाँ पर इस कारक चिन्ह का प्रयोग किया जाता है। तो हिंदी कारकों में जो है हमने बताया कि हिंदी व्याकरण में जो कारक होते हैं वो कितने होते हैं, वो टोटल आठ होते हैं हिंदी कारकों की संख्या। तो अब इसमें पहला देखते हैं कर्ता कारक। कर्ता कारक का विभक्ति चिन्ह ने होता है। क्या होता है? ने। अब कर्ता कारक का विभक्ति चिन्ह ने होता है तो जो काम को करने वाला होता है उसे कर्ता कारक कहते हैं, उसे कर्ता कहते हैं। और उसके बाद हम विभक्ति चिन्ह ने का प्रयोग करते हैं। जैसे उदाहरण से समझते हैं कि हमने खाना खाया। अब खाना खाया, किसने खाना खाया? हमने खाना खाया ना। तो हम जो हैं ये कर्ता हैं, जो काम को करने वाला है वो कर्ता होता है। तो हम के बाद जिस विभक्ति चिन्ह का प्रयोग किया गया है वो ने का प्रयोग हमने किया है। तो कर्ता के बाद, कर्ता के बाद जिस विभक्ति चिन्ह का प्रयोग किया जाता है वो ने का प्रयोग किया जाता है। और ये जो ने होता है ये कर्ता का क्रिया के साथ संबंध को बताता है। अगला जो विभक्त, अगला जो कारक होता है कर्म होता है, कर्म कारक। कर्म कारक की विभक्ति चिन्ह क्या होती है? को होती है। अब इसका तात्पर्य क्या हुआ कि जिस पर काम का प्रभाव पड़े। कर्म किसे कहते हैं? जिस पर काम का प्रभाव पड़ता है, जो कार्य को किया जाता है वो कर्म कहलाता है। तो यहाँ पे आ, काम के जो काम किया जा रहा है उस काम के बाद जब हम जिस विभक्ति चिन्ह का प्रयोग करते हैं वो को होता है, क्योंकि इसको हम कर्म कारक के अंतर्गत रखते हैं।
जिस पर काम का प्रभाव पड़े उसे कर्म कहते हैं, और जिस पे काम का प्रभाव पड़े वो कर्म कहलाता है। और कर्म के बाद कर्म का क्रिया के साथ संबंध बताने के लिए कर्म के बाद को विभक्ति चिन्ह का प्रयोग किया जाता है। जैसे मैंने किताब को पढ़ा। अब मैं जो क्रिया कर रहा हूँ पढ़ने का, ये पढ़ने की क्रिया का प्रभाव किस पे पड़ रहा है? किताब पे पड़ रहा है। तो किताब क्या हो गया? कर्म हो गया। और किताब के बाद हमने किसका प्रयोग किया है? को का प्रयोग किया है। ये जो को है ये किताब का, कर्म का क्रिया के साथ संबंध को बता रहा है। तो इस तरह से कर्म कारक आपने समझा कि मैंने किताब को पढ़ा, मैं जो हूँ ये करता हूँ, तो मैं के बाद ने का प्रयोग हुआ है विभक्ति चिन्ह का। किताब जो है कर्म है, तो किताब के बाद को विभक्ति चिन्ह का प्रयोग हुआ है। अगला जो होता है करण कारक। करण कारक की विभक्ति चिन्ह क्या होती है? से द्वारा, या तो से या द्वारा, इन दोनों में से कोई एक विभक्ति चिन्ह का प्रयोग किया जाता है करण कारक के लिए। इसका तात्पर्य क्या है? जिसके द्वारा कर्ता काम करे। तो कर्ता जिसके द्वारा कार्य करता है, जो एक माध्यम होता है कर्ता के कार्य करने का, वो करण कारक कहलाता है। जैसे कि उदाहरण से समझते हैं कि हमने कहा कि मैंने कलम से लिखा है। अब यहाँ पे जो लिखने का जो कार्य हुआ है ये किससे हुआ है, किसके द्वारा हुआ है ये काम? तो मैंने, मैं करता हूँ और कर्ता के द्वारा कलम से लिखा गया है। तो यहाँ पर जो कलम है ये करण है। क्या है ये? करण, कलम। तो यहाँ पे करण कारक के आगे, कलम के आगे किस विभक्ति चिन्ह का प्रयोग हुआ है? से का प्रयोग हुआ है, है ना। तो इसलिए करण कारक, कर्ता जिसके द्वारा कार्य को करता है वो करण होता है और उसके आगे से या द्वारा का विभक्ति चिन्ह का प्रयोग किया जाता है। तो करण कारक का विभक्ति चिन्ह होता है से या द्वारा। अगला जो होता है संप्रदान कारक। संप्रदान कारक की विभक्ति चिन्ह होती है को के लिए। इसका तात्पर्य है जिसके लिए क्रिया किया जाए, क्रिया की जाए वो संप्रदान कारक होता है। संप्रदान कारक का संदर्भ जुड़ाव से होता है, किसी के मिलने से होता है, या जिसके लिए क्रिया की जाए उससे होता है संप्रदान कारक। तो संप्रदान कारक की विभक्ति चिन्ह को के लिए होता है। जैसे मैंने भाई के लिए, मैंने भाई के लिए उपहार खरीदे। अब यहाँ पर जो उपहार खरीदा गया है यह किसके लिए खरीदा गया है? भाई के लिए। तो यहाँ पर मेरा और भाई के बीच में एक क्या बन रहा है, एक, एक जुड़ाव हो रहा है, तो इस जुड़ाव के लिए जहाँ पर इससे जुड़ाव दिखे वहाँ पर को के लिए विभक्ति चिन्ह का प्रयोग करते हैं, जिसके लिए कोई कार्य किया जाता है या जिसके लिए क्रिया की जाए तो वहाँ पे संप्रदान कारक होता है और इसमें विभक्ति चिन्ह को या के लिए का प्रयोग करते हैं। अगला क्या होता है? अपादान कारक। अपादान कारक ये जो विभक्ति चिन्ह होती है ये जिससे अलगाव हो, अलगाव के अर्थ में इसका प्रयोग होता है कि जैसे जब कोई एक वस्तु किसी दूसरी वस्तु से अलग होती है या अलगाव दिखाया जाता है वहाँ पे, तो वहाँ पे अपादान कारक का प्रयोग होता है। इसका विभक्ति चिन्ह से होता है, ये अलगाव के संबंध में होता है, अलगाव के संदर्भ में होता है ये। जैसे कि पेड़ से पत्ते गिरते हैं, अब जो पत्ता है ये किससे अलग हो रहा है? पेड़ से अलग हो रहा है। तो पेड़ से जब पत्ता अलग हो रहा है तो यहाँ पर पेड़ से, अब पेड़ के आगे हम किस विभक्ति चिन्ह का प्रयोग करेंगे? अपादान कारक विभक्ति चिन्ह का प्रयोग करेंगे, से का। तो पेड़ से पत्ते अलग होते हैं, तो यहाँ पर या पेड़ से पत्ते गिरते हैं तो यहाँ पे अपादान कारक होता है। इसी के साथ अपादान कारक का प्रयोग लजाना, शर्माना के संदर्भ में भी किया जाता है। कोई किसी से लजाता है, कोई किसी से शर्माता है, तो वहाँ भी अपादान कारक का प्रयोग होता है। अगला संबंध कारक। संबंध कारक का प्रयोग कहाँ होता है? का, की, के, ना, नी, ने, रा, री, रे, एक संबंध को दिखाता है। तो वहाँ पे जहाँ पे एक संबंध दिखाया जाए, एक संबंध प्रकट होता है, वहाँ पे संबंध कारक होता है। और संबंध बताने वाले शब्द के बाद का, की, के, ना, नी, ने, रा, री, रे जैसे शब्दों का जैसे विभक्ति चिन्ह का प्रयोग करते हैं। उदाहरण से समझते हैं। अगला क्या होता है? अधिकरण कारक। अधिकरण कारक का तात्पर्य क्रिया का आधार होता है। अब क्रिया का आधार के संदर्भ में समझेंगे कि जहाँ पर किसी वस्तु के या जहाँ पर किसी के अंदर या किसी के ऊपर अधिकार करने का एक संदर्भ दिखे, वहाँ पे अधिकरण कारक होता है। जैसे कि पुस्तक मेज पर है, अब इसमें कौन सा कारक होगा? तो जो पुस्तक है वो मेज के ऊपर रखी गई है, मेज के ऊपर अपना एक जगह बना के पुस्तक रखा गया है, तो पुस्तक ने अपना एक जगह बना लिया है, कहाँ पे? मेज के ऊपर। तो उसी तरह से मेढक पानी में है, मेढक कहाँ है? जल में है। अब जल के अंदर मेढक है तो वो उसका एक अधिकार है जल के अंदर, तो मेढक ने अपना एक आवास जल के अंदर बनाया है। उसी प्रकार से जहाँ पर किसी के अंदर या किसी चीज़ के ऊपर एक अधिकार का संबंध, एक अधिकार का संदर्भ प्रकट होता है, वहाँ पे अधिकरण कारक होता है। ये क्रिया का आधार होता है अधिकरण कारक। अगला जो होता है संबोधन कारक होता है। संबोधन कारक ये आठवां भेद होता है कारक का। किसी को पुकारना, बुलाना, ये संबोधन होता है। जैसे संबोधन चिन्ह का प्रयोग यहाँ पे विभक्ति चिन्ह का प्रयोग किया जाता है, जैसे हे, अरे, अजी, इस अजी सुनिए, अरे क्या कर रहे हो। तो यहाँ पे किसी को पुकारा जाए, बुलाया जाए, तो वहाँ पे जैसे ईश्वर को याद करते हैं, कहते हैं हे ईश्वर, तो यहाँ पे हे, अरे, अजी, ये जो विभक्ति चिन्ह का प्रयोग होता है ये संबोधन कारक के लिए होता है, जब किसी को पुकारना हो या बुलाना हो। तो इस तरीके से आपने आठ कारक चिन्हों को देखा, इसके प्रकार को समझा। यहाँ पे अपादान कारक को थोड़ा सा विश्लेषण के साथ समझेंगे, क्योंकि यहाँ से जो क्वेश्चन एग्जाम में बनता है बहुत से विद्यार्थी कंफ्यूज होते हैं, क्योंकि यहाँ पे अलगाव के संदर्भ के अतिरिक्त और भी उदाहरण यहाँ पे लिए जाते हैं। तो देखते हैं कि संज्ञा के जिस रूप से अलगाव का बोध हो उसे अपादान कारक कहते हैं। इसके विभक्ति चिन्ह से होता है। उदाहरण से देखते हैं कि उदाहरण से देखते हैं अपादान कारक के उदाहरण, वृक्ष से पत्ते गिरते हैं। हमने आपको अभी आपको बताया था कि वृक्ष से पत्ते गिरते हैं, तो पत्ता वृक्ष से अलग हो रहा है, तो यहाँ पे अपादान विभक्ति चिन्ह का प्रयोग किया गया है। मदन घोड़े से गिर पड़ा, तो ये भी अलग हो रहा है ना, घोड़े से मदन अलग हो रहा है गिर के, तो यहाँ पे विभक्ति चिन्ह से का प्रयोग हुआ है। इसके अतिरिक्त निकलने के अर्थ में, जैसे गंगा हिमालय से निकलती है, उड़ने के अर्थ में चोर पुलिस से उड़ता है, सीखने के अर्थ में विद्यार्थी अध्यापक से सीखते हैं, लजाने के अर्थ में वह ससुर से लजाती है, तुलना के अर्थ में राकेश रुपेश से चतुर है। तो इनके संदर्भ में भी अपादान कारक होता है। तो जब आपको अलगाव के अतिरिक्त निकलने के अर्थ में आपको उदाहरण मिले, उड़ने के अर्थ में उदाहरण मिले, सीखने के अर्थ में उदाहरण मिलता हो, लजाने के अर्थ में या तुलना करने के उदाहरण आपको मिलते हो, तो यहाँ भी अपादान कारक होगा। ये चीज़ आप स्पष्ट कर लीजिए, ये चीज़ आप समझ लीजिए कि अलगाव के अतिरिक्त निकलने का अर्थ हो, जैसे कि गंगा हिमालय से निकलती है, सीखने का अर्थ हो, विद्या विद्यार्थी अध्यापक से सीखते हैं, वह ससुर से लजाती है, राकेश रूपक से चतुर है, तो लजाने, तुलना, सीखने, निकलने, उड़ने, इसके अर्थ में भी अपादान कारक होता है। तो जब भी इसका उदाहरण आपको मिले तो यहाँ पर भी अपादान कारक ही आप बताएंगे। संप्रदान कारक, संप्रदान का अर्थ होता है देना, तो यहाँ पर जुड़ाव के संबंध में साथ साथ इसके अतिरिक्त जिसे कुछ दिया जाए या जिसके लिए कुछ किया जाए उसका बोध कराने वाले संज्ञा के रूप को संप्रदान कारक कहते हैं। जब हम किसी को कुछ देते हैं या किसी के लिए कुछ करते हैं तो वहाँ भी संप्रदान कारक होता है। इसका विभक्ति चिन्ह के लिए या को है।
उदाहरण से देखते हैं कि संप्रदान कारक का उदाहरण, मोहन ब्राह्मण को दान देता है या मोहन ब्राह्मण के लिए दान देता है। तो यहाँ पर ब्राह्मण के लिए किसी के लिए कुछ करने की बात है या ब्राह्मण को दान देने की बात है। तो किसी को दान देना या किसी के लिए कुछ करना या किसी को कुछ देना, ये भी एक जुड़ाव का संबंध, जुड़ाव का भाव प्रकट करता है। तो यहाँ पर भी संप्रदान कारक होता है। संबंध कारक क्या होता है? तो संज्ञा या सर्वनाम के जिस रूप से उसका संबंध वाक्य की दूसरी संज्ञा से प्रकट हो उसे संबंध कारक कहते हैं। इसे हम भी हमने आपको पहले ही समझा दिया है। थोड़ा सा इसको हम और विश्लेषण के साथ समझाना चाह रहे हैं, इसीलिए हम आपको दोबारा इसको पढ़ा रहे हैं। संबंध कारक, इसका विभक्ति चिन्ह क्या होता है? का, के, की, ना, ने, नी, रा, रे, री, ये विभक्ति चिन्ह होते हैं संबंध कारक का। थोड़ा विशेष रूप से देखते हैं कि संबंध कारक की यह विशेषता है कि उसकी विभक्तियां का, के, की होती है। यहाँ पर जैसे कि पिता के चार पुत्र हैं, अब पुत्र का संबंध पिता से है, तो पिता के बाद जो के विभक्ति का प्रयोग हुआ है ये संबंध कारक विभक्ति का प्रयोग हुआ है। उसी तरह से राजेश के चार पुत्र हैं, राजेश के बड़े बेटे का नाम सुंदर है। तो सुंदर जो शब्द है वो एक संज्ञा है, राजेश भी संज्ञा है, दोनों में एक संबंध है, तो इसीलिए राजेश के बाद के विभक्ति का प्रयोग हुआ है जो कि संबंध कारक की विभक्ति है। इसके अतिरिक्त विशेष रूप से देखते हैं कि संबंध कारक की यह विशेषता है कि उसकी विभक्तियां जो का, के, की होती है ये संज्ञा, लिंग, वचन के अनुसार बदल जाती है। संज्ञा, लिंग और वचन के अनुसार ये बदल जाती है। जैसे लड़के का सिर दुख रहा है, लड़के के पैर में दर्द है। अब यहाँ पर लड़के के आगे का विभक्ति का प्रयोग हुआ है, जबकि इसी लड़के के आगे यहाँ पर के विभक्ति का प्रयोग हुआ है, तो ये इसके लिंग और वचन के अनुसार बदल जा रहा है। तो ये इसके वचन के अनुसार क्या हो जा रहा है, बदल जा रहा है। तो इसीलिए सिर एक होता है, पैर दो होते हैं। तो एक वचन के लिए का का प्रयोग हुआ है, दो वचन के लिए के का प्रयोग हुआ है। तो वचन के अनुसार, लिंग के अनुसार, संज्ञा के अनुसार जब संबंध कारक की विभक्ति बदलती रहती है, तो इस ये विशेष है किसमें, संबंध कारक में। तो इस तरीके से आपने सभी कारक की परिभाषा, उसके उदाहरण और उसके भेद को, विभक्तियों को आपने समझा, याद कर लिया। एक बार ओवरऑल समझते हैं कि इसकी विभक्ति को कैसे याद करते हैं, तो आपको हम पढ़ के दिखा देते हैं।
इसको याद करना होता है। कारक हिंदी कारकों के उदाहरण से आपको समझना है, साथ साथ आपको याद भी करना है। कैसे याद करना है कि कर्ता ने कर्म को करण से के द्वारा संप्रदान को के लिए अपादान से अलग होने के संबंध में का के की रा रे रे अधिकरण में पर हो संबोधन हे अरे जी। इस तरीके से जब आप चार पांच बार इसको पढ़ेंगे तो ये कारक आठों आपको याद हो जाएगा और इसकी विभक्ति चिन्ह भी आपको याद हो जाएगी। कर्ता ने कर्म को करण से के द्वारा संप्रदान को के लिए अपादान से अलग होने के संबंध में का के की ना ने नी रा रे री अधिकरण में पर हो संबोधन है अरे अजी। ये आठ कारक होते हैं हिंदी व्याकरण में और उसकी विभक्ति होती है, उसके उदाहरण को भी आपने समझा। आशा करते हैं ये क्लास आपको बहुत अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपसे रिक्वेस्ट है आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगले क्लास में आपसे मिलते हैं। जय हिंद, शुक्रिया।